कई बार आसपास लोगों को ये कहते हुए सुना जाता है कि मैनेजमेंट ने बुलाकर इंडिकेशन तो दे दिए हैं कि प्रमोशन होने वाली है, मन चाहे स्थान पर परिवर्तन की गुंजाइशें भी बन रही है, परंतु अभी तक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट सामने नहीं आया है। व्यापारिक स्तर पर एजेंसी लाइन के साथ में जुड़ा हुआ व्यक्ति किसी नए प्रोडक्ट को अपने साथ में हासिल करना चाहता है, वो भी कई बार ऐसी ही बातों के साथ में खुद को लेकर चलता है कि हाँ हमें मिल चुकी है औपचारिक तौर पर, परंतु हमें जो एक तरह से रिटर्न डॉक्यूमेंट मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाया है, वहाँ कहीं ना कहीं अटकाव है। और उसी के साथ में व्यक्ति प्रकृति जनित संकेतों को भी समझने का प्रयास करता है। देव गुरु बृहस्पति की स्थितियां जो निरंतर लंबे समय से वक्रगत आधार को लेकर चल रही थी, अब मार्गी हो रही है 24 नवंबर 2022 से, जब देव गुरु बृहस्पति लाभ भावस्थ स्थितियों में रहते हुए पुनः जब मार्गी हो जाएंगे एवं इनकी जो यात्रा स्वराशि स्थान में 22 अप्रैल 2023 तक चल रही है, वो अपने आप में सकारात्मक परिणामों की प्रतिध्वनि है। इन बारह ही भावों में सबसे अधिक कारकत्व प्राप्त ग्रह देवगुरु बृहस्पति है, जिनकी दृष्टि में अमृत है। मार्गी आधार के साथ में चलते हुए ऐसी स्थितियां जो एक अलग रंगत को व्यक्तिगत जीवन के भीतर लेकर आती है, कौन-कौन से परिणामों को सामने रखती है, इसका समग्र चर्चा वृत्तांत लेकर हम वृषभ राशि के जातकों के लिए उपस्थित हैं। आप ये गौर कीजिएगा कि देवगुरु बृहस्पति की पांचवी दृष्टि अपने उच्च राशि स्थान पर, जिन स्थितियों की हम शुरुआत में चर्चा कर रहे थे कि कोई डॉक्यूमेंटेशन के साथ में पोजीशन सुलझी हुई है, अभी तक एक पॉजिटिव नोट सामने निकल कर नहीं आ पा रहा है, वहां पर एक बेहतर संकेत मिलता हुआ प्रतीत होता है। आप ये देखिएगा कि आपने ऑर्गेनाइजेशन चेंज के ऑफर्स को बार-बार दरकिनार किया है, एग्जिस्टिंग ऑर्गेनाइजेशन पर भरोसा दिखाया है कि यहीं से कुछ मिलेगा। मन कहता है, हमारे कामकाज की ध्वनि जो निकल कर आ रही है वो कहती है, तो यहाँ स्पष्ट तौर पर ये स्थितियां अच्छे संकेत देती है, परंतु यहाँ यात्राएं बढ़ने वाली होंगी, इस बात को स्मृतियों में रखकर चलें। वहीं भाइयों एवं मित्रों के साथ पैरेलल अप्रोच में कोई भी कामकाज की शुरुआत की है, संबंधों में खटास थी परंतु किसी भी तरीके की उजास नहीं थी कि किस तरह से सुधारेंगे हम रिश्तों को, वहां पर देवगुरु की स्थितियां सहयोग को लेकर आती है।
गौर कीजिएगा कि लंबे समय से आप नौकरी पेशा जीवन में सक्रियता को बनाने का प्रयास कर रहे थे कि पुनः सक्रिय हो जाएं, जीवन को आगे बढ़ाने वाले हों, परंतु किसी भी तरीके का सहयोग सामने नहीं था। ये जो गतिविधि है पूरे तरीके से सपोर्ट के बेस को बनाती चली जाती है। ये भी स्पष्टता रखकर आप चलने वाले रहिएगा कि यहाँ पर आपने अपने कामकाज की शुरुआत कर दी है और अब स्वयं को एक तरह से पॉजिटिव रिफ्लेक्शन में आप लेकर चलना चाहते हैं। वहां पर भी एक मेजर सपोर्ट आपके लिए बना हुआ है, इससे हम बिल्कुल भी इनकार नहीं करते। ये भी गौर करें आप कि नौकरी पेशा जीवन हो या फिर व्यापारिक स्तर के ऊपर चलती हुई गतिविधियां, उसके अंदर अनजान लोगों का सहयोग मिलना ये एक महत्वपूर्ण बात है। और वहीं आप ये भी देखिएगा कि एक मेजर ऑर्गेनाइजेशन के साथ में आप काम कर रहे हैं, कोई भी स्टार्टअप सामने आकर अवसर देता है और कहता है कि आप यहाँ जुड़ जाइए, हम आगे की गतिविधियों को आपके साथ बेहतर तरीके से देखना चाहते हैं, आपको ये पदमान देना चाहते हैं। व्यक्ति इसी उधेड़बुन में रहता है कि रिस्क लूं या नहीं लूं, परंतु इस टाइम की पॉजिटिविटी एक ही बात को कह रही है कि आप बढ़ सकते हैं, क्योंकि शनिदेव की सातवीं दृष्टि भी स्वराशि स्थान से पराक्रम को देखने वाली और शनिदेव जो महान्यायाधिपति, इनकी तीसरी जो बेहतर दृष्टि है, सबसे नजदीक की दृष्टि है, वो भी लाभ भाव को देखने वाली। इसी वजह से ऐसी गतिविधियों के साथ में आप जुड़ सकते हैं जहां व्यक्ति कंस्ट्रक्शन, बिल्डिंग मटेरियल, टिम्बर संबंधी कामकाज, हैंडीक्राफ्ट संबंधी उद्योग की ओर जाकर स्वयं को एक नया नाम देना चाहता है और वहां पर उसने अपनी पूरी तैयारी भी कर ली है, एक मेजर सपोर्ट का प्रोसेस यहां पर भी आपके लिए निकल कर आता हुआ प्रतीत होता है। वहीं आप ये भी देखिएगा कि यहाँ पर आप कॉरपोरेट कल्चर के साथ में ह्यूमन रिसोर्सेज के साथ जुड़े हुए हैं, तो ऐसी स्थिति में परिवर्तन से थोड़ी सी दूरी बनाकर रखते हैं तो उसे ज़्यादा अच्छा कहा जाएगा। अवसर आए और हम सोचते ही रह गए जाएं या नहीं जाएं, ऐसी स्थितियों के साथ में व्यक्ति कई बार पछतावे को अपने साथ रख देता है। ऐसी स्थितियों से आप स्वयं को जरूर बचाएं। वहीं देवगुरु बृहस्पति की जो सातवीं दृष्टि भले ही शत्रु राशि स्थान पर हो, परंतु अपने कारक भाव पर है और इसी वजह से जो शेयर मार्केट के साथ में जुड़े हुए शुक्र प्रधान राशि के जातक हैं, उनके लिए यहाँ इंट्यूशन का बेस बना हुआ है, उनके लिए लॉन्गर टर्म के बेसिस के ऊपर आगे बढ़ने की गतिविधियां बनी हुई है। आपने स्टॉक मार्केट की ओर स्वयं को एजुकेट करने का कार्य लंबे समय से किया और अब प्रतीक्षा कर रहे थे सही समय की कि मन उजास दे और हम आगे बढ़ें।
वहां पर यह समय सहयोगी गतिविधियों को निर्मित करता है। और साथ ही साथ में आप इस बात पर भी गौर कीजिएगा कि जो पुनः आप एजुकेशन की ओर जाना चाहते हैं या फिर आप टेक्निकल एजुकेशन के बेस की ओर जुड़े हुए हैं, जुडिशियरी संबंधित सर्विसेज की प्रिपरेशन के साथ में है, शासन प्रशासन संबंधी जो भी प्रतियोगी परीक्षाएं होती है वहां पर भी आप लगातार प्रयास कर रहे हैं, तो जो देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि है, शनिदेव का उच्च शिक्षा भाव के साथ में होना है, भाग्येश होकर भाग्य भाव की स्थितियों के साथ में इनका चलना है 17 जनवरी 2023 तक, ये पूरा ही सहयोग का क्रम है। और कई बार व्यक्ति को अपनी क्षमताओं से पार जाकर स्वयं को संस्थित करना होता है, यानी व्यापारिक जीवन के अंदर लोग जो कर रहे हैं उसके हट कर करना पड़ेगा, उसके लिए समय देना पड़ेगा, पूंजी लगानी पड़ेगी, घर परिवार से थोड़ा सा डिटैच होकर चलना पड़ेगा, निरंतर यात्राएं करनी पड़ेंगी। परंतु हम अभी स्वयं को अपनी क्षमताओं के साथ में नव सूर्योदय की तरफ देख रहे हैं। ये समय पूरे तरीके से सहयोग की गतिविधियों को निर्मित करता चला जाता है। इसमें इनकार करने वाली गुंजाइश दूर दूर तक भी नहीं है। ये मूल मंत्र आप याद रखें। संतान पक्ष को लेकर जो चिंताएं बनी हुई थी उनके वैवाहिक जीवन के आधार के साथ में, उनके कामकाजी जीवन को लेकर, वहां पर भी सपोर्ट का अटमोस्ट पॉजिटिव बेस आपके साथ में बना हुआ है, कहीं पर भी दुविधा नहीं। ये ज़रूर गौर कीजिएगा कि जो फाइनेंस को रिलेट करते हुए मेजर डिसीजंस कई बार जीवन के भीतर उतारने होते हैं, वहां यदि थोड़ा सा धीमापन रखा जाता है तो उसे अच्छा कहा जाएगा। और वहीं देवगुरु बृहस्पति की जो नौवीं दृष्टि है वो यहाँ सप्तम भावस्थ क्रम को लेकर चल रही है। व्यापारिक जीवन के अंदर उम्मीदों का नया ताना बाना सामने है और वहीं जो ये नवम पंचम का आधार है ये भी दर्शाता है कि व्यापार में अब जिस स्थायित्व की अपेक्षा आप प्रकृति से करके चल रहे थे कि अब हमने अपनी मेहनत की है, एक बार सामंजस्य मिले, एक बार रास्ता मिले, तो जो ये 24 नवंबर से 22 अप्रैल 2023 तक का समय, यानी 24 नवंबर जो 2022 की और जो 22 अप्रैल 2023 का, वहाँ से आपके लिए एक अटमोस्ट सपोर्टिव बेस बनता चला जाता है। व्यक्ति कई बार एक कामकाज के साथ में खुद को एक्सपर्टीज़ के लेवल की तरफ लेकर चला जाता है, मन पूरे तरीके से वहाँ लगता नहीं है, मन को नयापन चाहिए, ये तो हम संभाल ही रहे हैं और कुछ घंटों की मेहनत में और बेहतर तरीके से इसको निखार भी देंगे, अब आगे बढ़ना है, समय की संभावनाओं को टटोलना है, गुंजाइशों के साथ में चलना है, वहाँ पर सपोर्ट रहता है। परंतु ये निवेदन कि आप यहाँ किसी भी तरीके के मेजर फाइनेंशियल बर्डन को बढ़ाने से बचिएगा। और जब भी लाभेश होकर देवगुरु बृहस्पति लाभ भाव में होते हैं और अष्टमेश की स्थितियां भी लाभ भाव के साथ में होती है, नवमेश नवम भाव में हो, जो आध्यात्मिकता जीवन के भीतर प्रस्फुटित होनी चाहिए वो सहयोग देती है। विदेश संबंधी कार्यों के साथ में अटकी हुई स्थितियां पुनः एक सकारात्मक संकेत लेकर आती है। रिसर्च संबंधी कामकाज में ठीक-ठाक स्थितियां हैं। देखिए, सर्वांगीण लाभ के भाव में जब भी देवगुरु होंगे तो ये स्पष्ट करना चाहिए कि यहाँ कुछ हद तक कारक भाव की हानि भी होती है। इसी वजह से अपेक्षित स्तर के ऊपर हम चलते हुए थोड़े से विलंब को भी देखने वाले हो सकते हैं। इस बात से कहीं पर भी घबराहट रखने वाले हम बिल्कुल भी नहीं रहें। ये एक मूल मंत्र अपनी स्मृतियों में आप जरूर लेकर चलिएगा। तो वहीं पर गृहस्थ पक्ष का सहयोग पूरे तरीके से यहां बना हुआ है। स्वास्थ्य में यहां पर जो वजन वृद्धि के नियामक आधार बने हुए थे वहां पर अभी भी वृद्धि का क्रम नजर आता है। मेष राशि के जातकों के लिए जो यहां पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि का क्रम षष्ठ भाव पर और वृषभ राशि के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति जो एकादश भावस्थ क्रम में यानी षष्ठात षष्ठ कॉम्बिनेशन आप देखिए तो इसी वजह से यहां पर भी वजन वृद्धि के संकेत स्पष्ट तौर पर मिलते हैं। इसके अलावा यहां पर जो भी अपेक्षित तौर पर संभावनाएं सामने आ रही है उनको थाम कर चलने की पूरी पूरी आवश्यकताएं रहेंगी। हम इसी क्रम में वाणी को यहीं विराम देते हैं। देवगुरु बृहस्पति के मार्गी परिवर्तन के साथ में इस चर्चा को हमने यहाँ रखा। कोटिशः आभार एवं धन्यवाद।